Okay, in this video we are discussing a topic called complex numbers. ये जो Complex Numbers topic है बेटा, ये आज के पहले कभी भी सीईटी में नहीं था। Means I can understand 11 standard CET में ऐड किया गया 2018 में। 11 स्टैंडर्ड का 20% पोर्शन आएगा ऐसा 2018 में सीईटी ने बोला था। Then 2019 में सीईटी हुआ, 2020 में सीईटी हुआ। ये तीन साल in the CET exams complex number कभी था ही नहीं। Complex number was never there in these 3 year CET exams. But जब उन लोग ने 2021 का सीईटी सिलेबस डिक्लेयर किया तो 2021 में I don't know why उन्होंने कॉम्प्लेक्स नंबर सिलेबस में ऐड किया है ऑफ सीईटी। मतलब वो लोग बोलते हैं कि सीईटी में अब Complex Numbers आएगा। This they have done at the expense of sequence and series. Sequences series पहले सीईटी में था, अब नहीं है। और you can say अब से बच्चों को Complex Numbers भी सीईटी लेवल पे करना पड़ेगा। They have to do at CET level complex numbers. Now complex numbers म्हणजे काय? देखो, मेरा पर्पस किसी भी एंगल से सिर्फ फॉर्मूला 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 बताना नहीं है। My purpose is to make the concept clear of the chapter. Generally कोई भी पॉलिनोमियल होता है हमारे पास, we have a polynomial ax square plus bx plus c equal to 0, ax cube plus bx square plus cx plus d equal to 0, या ट्रिग्नोमेट्रिक इक्वेशन whichever. ये जो roots of the quadratic equation होते हैं, क्वाड्रेटिक की वर्ड क्या बोलूं, पॉलिनोमियल। ये जो रूट्स ऑफ अ पॉलिनोमियल होते हैं, इसमें हमारे पास दो वैरायटी होती है। Either the roots will be real or the roots will be non-real. या तो आपके रूट्स रियल होंगे या तो आपके रूट्स नॉन रियल होंगे। बेसिकली रियल रूट्स और नॉन रियल रूट्स मतलब क्या होता है? तो जब हम लोग बोलते हैं कि we have a certain polynomial, हमारे पास एक पॉलिनोमियल है एफ ऑफ एक्स, Let me से हमारे पास एक एफ ऑफ एक्स है which is a equation. यार चल पॉलिनोमियल बार बार बोल रहा हूं मैं, a equation. I have a equation. Now as far as maths is concerned, everybody knows every equation is basically a graph. Her equation अपने आप में एक ग्राफ होता है। अगर वो ग्राफ एक्स एक्सिस को काटे, समझो ग्राफ कैसा भी हो सकता है, ऐसा नहीं कि मैं साइन एक्स ही बना रहा हूं, देखो मैंने शेप थोड़ा अलग ही दे दिया। अगर मैं बोलूं कि एक एफ ऑफ एक्स मैंने बनाया, ये मेरा एफ ऑफ एक्स है। अब ये एफ ऑफ एक्स मेरे एक्स एक्सिस को कट कर रहा है, जितना मैंने बनाया उतने में चार बार कट कर रहा है, फोर टाइम्स। ये जो कट कर रहा है ना एक्स एक्सिस को, इन्हीं को तो रूट्स बोलते हैं। तो अगर ये मेरे इस एक्स एक्सिस को कट कर रहा है और सीरियसली डायग्राम में दिख रहा है कि पॉलिनोमियल एक्स एक्सिस को कट कर रहा है, तो हम बोलेंगे ये सब के सब रियल रूट्स हैं। यस, इन्हीं को बोलते हैं रियल रूट्स। अगर आपका पॉलिनोमियल एक्स एक्सिस को कट कर रहा है तो जहां कट कर रहा है वो रियल रूट होते हैं। पर ऐसा भी तो हो सकता है कि तुम्हारा डायग्राम ऐसा बने कि वो एक्स को कट ही ना करे, पॉसिबल है। देखो मैंने ऐसा कुछ तो रैंडम डायग्राम बनाया, अब ये क्या बनाया I don't care, कुछ तो बनाया, और इस इक्वेशन को मैंने बोला जी ऑफ एक्स। ये जो भी फंक्शन मैंने बनाया ये फंक्शन है जी ऑफ एक्स। अब ये जी ऑफ एक्स क्या कर रहा है, ये एक्स एक्सिस को कट ही नहीं कर रहा। It is never cutting the x axis, never cuts the x axis. तो क्या इसका मतलब क्या हुआ, जी ऑफ एक्स को अगर मैं इक्वल टू जीरो बोल दूं तो क्या इसके रूट नहीं आएंगे? याद रखना रूट तभी निकलते हैं जब मैं किसी को इक्वल टू जीरो बोलता हूं। इसके भी रूट्स निकले क्योंकि मैंने एफ ऑफ एक्स को इक्वल टू जीरो बोला, एफ ऑफ एक्स को इक्वल टू जीरो बोला, रूट्स निकले और वो रियल निकले, मतलब एफ ऑफ एक्स का ग्राफ एक्स एक्सिस को काट रहा था।
अब मैंने जी ऑफ एक्स को जीरो बोला, रूट्स निकले पर रियल नहीं निकलेंगे। इस बार रूट्स निकलेंगे कॉम्प्लेक्स यानी इमेजिनरी। याद रखना रूट्स तो हर इक्वेशन के होते हैं, कोई भी इक्वेशन ये नहीं बोल सकती कि उसके पास रूट्स नहीं है, रूट्स तो हर एक के होते हैं। अब कोई पॉलिनोमियल होता है जो अपने डायग्राम में एक्स को काटेगा, कोई पॉलिनोमियल होता है जो अपने डायग्राम में एक्स को नहीं काटेगा। ये पूरा एक्सप्लेनेशन का मेरा एक ही पर्पस था, आपको ये बताने का कि हम कॉम्प्लेक्स नंबर पढ़ते क्यों हैं। कॉम्प्लेक्स नंबर हम इसीलिए पढ़ते हैं because कुछ डायग्राम्स ऐसे होते हैं जो एक्स एक्सिस को कभी कट ही नहीं करते, they never cuts the x axis. Since they never cuts the x axis, अच्छा सर एक्स एक्सिस कट करेगा नहीं करेगा, इससे कुछ फर्क पड़ता है क्या सर? डेफिनेटली पड़ता है। आई शो you how. कोई ग्राफ एक्स एक्सिस को कट करेगा कट नहीं करेगा, डेफिनेटली इससे बहुत फर्क पड़ता है। क्या फर्क पड़ता है, लेट मी शो यू। तुम्हें पता है नॉर्मल साइन एक्स का ग्राफ कैसा होता है? नॉर्मल साइन एक्स का graph works out like this. ये तुम्हारा नॉर्मल साइन एक्स का ग्राफ होता है। इसमें क्या सिचुएशन है, जितनी साइकिल पॉजिटिव होती है उतनी ही साइकिल नेगेटिव भी होती है। You can say half lobe positive half lobe negative, जिसकी वजह से अगर आप इस वाले का एवरेज वैल्यू निकालोगे, ये वाले सिग्नल की एवरेज वैल्यू, तो बेटा एवरेज वैल्यू जीरो आएगी, क्योंकि वो जितना पॉजिटिव है उतना ही नेगेटिव है। अब ये तुमने साइन थीटा बनाया, ये जो साइन थीटा होता है यही तो तुम्हारा घर में आने वाला ऑल्टरनेटिंग करंट होता है, एसी, एसी वोल्टेज या एसी करंट आप जिसको बोलते हो वो यही तो होता है। अब तुम खुद सोचो बेटा, जो इलेक्ट्रिसिटी तुम्हारे घर में आ रही है उसकी एवरेज वैल्यू जीरो है। अगर आपके घर में आने वाली इलेक्ट्रिसिटी की एवरेज वैल्यू जीरो होगी, खाक कोई अप्लायंस उससे चलने वाला है। एवरेज वैल्यू जीरो नहीं होनी चाहिए बेटा, कुछ तो मिले। तो जो घर में इलेक्ट्रिसिटी आती है ना, वो थोड़ा सा शिफ्टेड साइन वेव होता है। मतलब वो ऐसे नीचे जो मैंने बनाया वैसा साइन वेव नहीं होता। घर में आने वाली इलेक्ट्रिसिटी कुछ इस प्रकार का साइन वेव होता है।
अब इसमें क्या बोलेगा वो, इसमें थोड़ा सा भी साइकिल एक्स एक्सिस के नीचे नहीं जा रहा है, यानी जितना भी साइकिल है ना बेटा सारा पॉजिटिव एरिया में ही है। ठीक है, अपनी एक एवरेज के हिसाब से बोलेगा कि सपोज इसकी एवरेज 5 है, तो वो ऐसा बोल सकता है कि मेरी वैल्यू कुछ देर के लिए 5 से कम, कुछ देर के लिए 5 से ज्यादा। ठीक है, ये लैंग्वेज यूज कर सकता है, पर ऐसा नहीं बोल सकता है कि कुछ देर के लिए पॉजिटिव और कुछ देर के लिए नेगेटिव। नो, ये तो फॉरएवर पॉजिटिव दिखाई दे रहा है। ये जो मेरे को इधर भी पॉजिटिव ही है बेटा, ये भी पॉजिटिव है, ये भी पॉजिटिव है, ये भी पॉजिटिव है, ये भी पॉजिटिव है, और जो शेप है वो साइन थीटा है। अगर ये वाला तुम दोगे एज अ ऑल्टरनेटिंग करंट या ऑल्टरनेटिंग वोल्टेज, बिलीव मी तुम्हारा एवरेज वैल्यू जीरो नहीं होगा और तुम्हारा अप्लायंसेस अच्छे से चलेगा। It will run very well. Now just उम्मीद कर रहा हूं कि इतना बक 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 समझा होगा। तो ये मैंने सीखा है। अभी तुम ये देखो ना, जो साइकिल तुम्हारे घर में अप्लायंस को चला रही है वो एक्स एक्सिस को काट ही नहीं रही है। मतलब अगर इस वाले सिग्नल का रूट्स निकालोगे तो कॉम्प्लेक्स आएगा, ये जो साइकिल है इसका रूट्स निकालोगे तो कॉम्प्लेक्स आएगा। जबकि कहूंगा तो यही साइकिल तो मेरे काम आ रही है, एवरेज वैल्यू जीरो वाली साइकिल थोड़ी काम की है, इसकी एवरेज वैल्यू जीरो नहीं है और ये मेरे काम की है। एवरेज वैल्यू जीरो क्यों नहीं है? क्योंकि इसने एक्स को कट नहीं किया। सर जरूरी है क्या? नहीं, ऐसा भी जरूरी नहीं है कि आपको एवरेज वैल्यू अगर कुछ चाहिए, नॉन जीरो चाहिए तो रूट्स कॉम्प्लेक्स ही होने चाहिए, ऐसा भी नहीं है। देखो ना, इस तरह की साइकिल भी हो सकती है, थोड़ा सा हिस्सा नीचे गया, पॉसिबल है। अब ये एक्स एक्सिस को काट रही है, ये जो मैंने अभी अभी बनाया बेटा, ये एक्स एक्सिस को काट रहा है और इसकी एवरेज वैल्यू जीरो भी नहीं है। तो ऐसे सिग्नल्स भी होते हैं, मैं ना बोलता, I will always agree with that, ऐसे सिग्नल्स भी होते हैं, पर फिर ऐसे सिग्नल्स की एवरेज वैल्यू बहुत ज्यादा बड़ी नहीं होती है, 0.7, 0.8, समथिंग लाइक that. तुम्हारे घर में जो बाहर दिवाली पे तुम लोग लड़ी लगाते हो ना, वो वाला एलईडी चालू करने के लिए ठीक है, पर अगर तुम बोलोगे कि मेरे को मेरा कंप्यूटर चलाना है तो उसके लिए ये साइकिल ठीक नहीं है। मतलब बड़ी वोल्टेज के लिए ठीक नहीं है। बड़ी वोल्टेज के लिए मेरे को ये जो मैंने average value not equal to zero roots complex बोला, वो वाली साइकिल चाहिए। ये वाले में तो वो सीधा बोलेगा रूट्स आर रियल, क्योंकि वो एक्स एक्सिस को काट रहे हैं। रूट्स आर रियल because वो रूट्स एक्स एक्सिस को काट रहे हैं।
Need to understand all this. हम लोग बहुत सारे बच्चे कॉम्प्लेक्स नंबर नाम लिया तो बोलते हैं A plus B I, correct है, A plus B I wrong नहीं है। कॉम्प्लेक्स नंबर म्हणजे काय? Yes, a real plus a imaginary, a real coefficient plus a imaginary coefficient, A plus B I, or you can say like this, a real part plus a imaginary part. Z is equal to A plus BI. जहां ये जो A है ये तुम्हारा रियल पार्ट है और ये जो आपका BI है ये आपका इमेजिनरी पार्ट है। तो A is my real part, BI is my imaginary part. This is what we call complex number, where I is called root of minus 1, imaginary number. I is root of minus 1. I square करोगे तो माइनस वन आएगा, I क्यूब करोगे तो माइनस आई आएगा, I रेस टू फोर करोगे तो वन आएगा। और एक बार वन आ गया तो याद रखना बेटा, one is a identity element, that is I raise to five के बाद पूरी साइकिल रिपीट होएगी। आई रेस टू फाइव वापस आई आएगा, आई रेस टू सिक्स वापस माइनस वन आएगा, आई रेस टू सेवन वापस माइनस आई आएगा, आई रेस टू एट वापस वन आएगा। वन आया मतलब identity element, I raise to nine वापस आई आएगा, आई रेस टू टेन वापस माइनस वन आएगा, आई रेस टू इलेवन वापस माइनस आई आएगा, आई रेस टू ट्वेल्व वापस वन आएगा, एंड सो ऑन। ये साइकिल चलती रहेगी। इस साइकिल के बारे में I can only specify like this, अगर आई की पावर फोर का मल्टीपल होगी तो आंसर हमेशा वन आएगा। You can check I raise to four, I raise to eight, I raise to twelve. जब भी आई की पावर फोर का मल्टीपल होगी तो आंसर हमेशा वन आएगा। जब भी आई की पावर फोर के मल्टीपल से एक ज्यादा होगी तो आंसर हमेशा आई आएगा। That is I raise to five, I raise to nine, four one जा फोर प्लस वन फाइव, फोर टू जा एट प्लस वन नाइन, फोर जीरो जा जीरो प्लस वन वन। वो भी एक एग्जाम्पल ही है यार।
अगर i raise to four k plus two आया ना तो माइनस वन आता है। I raise to four k plus two आया तो माइनस वन आता है, और i raise to four k plus three आया तो माइनस आई आता है। That's the whole cycle it flows. Value ऊपर है, you can verify whatever I am saying to you. Going forward वापस बात करो, z क्या था? A plus I B. आपका z क्या था? A plus I B. A plus I B को अगर आपको समझ में आए, पता है, आर्गन डायग्राम में भी प्लॉट कर सकते हो। ये जो तुम्हारा a plus आई बी होता है, it can also be planned in a Argand diagram. Argand diagram और कुछ नहीं है बेटा, तुम्हारे कार्टेशियन कोऑर्डिनेट सिस्टम के तरह ही है। एक्स एक्सिस को कहा जाता है रियल एक्सिस और वाई एक्सिस को कहा जाता है इमेजिनरी एक्सिस। अगर मेरे को a plus B I plot करना है तो वो क्या करेगा, रियल एक्सिस पे a को सर्च करेगा, इमेजिनरी एक्सिस पे कहीं b को सर्च करेगा और दोनों को परपेंडिकुलरली इंटरसेक्ट करेगा। जहाँ इंटरसेक्ट करेगा उस इंटरसेक्शन पॉइंट को बोलेंगे z। यस, इंटरसेक्शन पॉइंट को z बोलते हैं, a या b को नहीं। और ये इंटरसेक्शन पॉइंट का वैल्यू आएगा a plus I B. Coordinates के टर्म्स में बोलोगे तो a comma b, complex number के टर्म्स में बोलोगे तो a plus I B. Now अगर मैं ओरिजिन को मेरे z से डायग्राम में डायरेक्ट ज्वाइन करता हूं, डायरेक्ट मतलब ना मैंने x axis के साथ ज्वाइन किया ना मैंने y axis के साथ ज्वाइन किया, मैंने मेरे z को ओरिजिन के साथ डायरेक्ट ज्वाइन किया। ये जो डायरेक्ट ज्वाइन करके लाइन आती है ना, इसको r बोलते हैं। This is called r और you can say modulus. ये ना तुम्हारे कॉम्प्लेक्स नंबर का r होता है या फिर मॉड्यूलस।
डायग्रामेटिकली देखोगे y पे तुमने b mark किया था, मतलब ये लेंथ आपकी b है। रियल एक्सिस पे आपने a mark किया था, मतलब ये लेंथ आपकी a है। तो अगर a और b ये दोनों आपने यहाँ पे मार्क कर रखे हैं, मतलब अगर ये b है तो रेक्टेंगल के हिसाब से ये b होगा। चेक your diagram, आपका डायग्राम क्लियर बोलता है कि it is making a right angle triangle with r as hypotenuse, a as base and b as height. Square is equal to a square plus b square. यहां से बना, वो बना मेरा root of a square plus b square, और उससे कॉम्प्लेक्स नंबर का मॉड्यूलस बोलते हैं। मतलब ये वाला जो कॉम्प्लेक्स नंबर है बेटा, इसकी एक क्वांटिटी मैंने अभी अभी डिस्कस की, modulus of z। Mod z बोलो, ऐसा मॉड z लिखो या r लिखो, मतलब एक ही है, इन सबको मॉड्यूलस ही बोलते हैं। जिसका अभी अभी फॉर्मूला क्या आया, root of a square plus b square. Further speaking, ये जो r है, r, हाँ अब मैं r पे आ गया बेटा, a और b हो गया मेरा। अब ये जो r है, ये मेरे x axis के साथ जो एंगल बनाता है ना, उसको थीटा बोलते हैं, आल्सो कॉल्ड एज आर्ग्यूमेंट और एम्पलीट्यूड ऑफ z। दो नाम है इसके, either you call it argument of z और you call it amplitude of z, basically theta. Theta मैं कैसे निकालूंगा, तो इस डायग्राम में tan theta के बारे में सोच के देखो। अगर ये डायग्राम में tan theta के बारे में सोचोगे, tan theta होता है अपोजिट अपॉन एडजेसेंट, तो इसका tan theta आएगा b upon a। इस पूरे सिस्टम का tan theta आएगा b upon a, म्हणजे थीटा आएगा tan inverse of b upon a, तो इसका थीटा आएगा tan inverse of b upon a। आपने जिधर भी इंस्टीट्यूट्स में ये पढ़ाई की होगी, उन लोग ने इसमें चार कंडीशन दी होंगी, pi plus, pi minus, this minus that plus. कुछ सोचो मत, एक फॉर्मूले से काम चलाओ, बाकी का मैनेजमेंट बाद में हो जाएगा। वो जितने भी अलग-अलग फॉर्मूले देता है ना, एक्चुअली जरूरत नहीं है, सब कुछ एक फॉर्मूले में काम होता है। थोड़ा सा क्वाड्रेंट नॉलेज लगानी पड़ती है, rest nothing. Upon hypotenuse, that means b upon r. If it is b upon r, तो b का वैल्यू आएगा r sin theta.
Same way cos theta पे मेहनत करो। अगर आप कॉस थीटा पे मेहनत करोगे तो तुमको वैल्यू आएगी a upon r, that is adjacent upon hypotenuse. Cross multiply करोगे तो ए फेंकने को तैयार हो जाएगा आर कॉस थीटा, तो ए का वैल्यू आ रहा है तुम्हारा आर कॉस थीटा। अगर मैं ये ए और बी इस z में सब्स्टिट्यूट करता हूं तो मेरा z क्या फेंकने को तैयार है? Z बोलता है I am r cos theta plus I r sin theta. Value of this is r cos theta plus I r cos theta plus I sin theta. R common आया और ब्रैकेट में आया cos theta plus I sin theta. ये भी मेरे कॉम्प्लेक्स नंबर को लिखने का एक फॉर्मेट है। हम्म, क्या क्या हो गया? ये जो z equal to a plus I b बोलते हो ना, इसे कहते हैं कॉम्प्लेक्स नंबर का कार्टेशियन फॉर्मेट। और ये जो तुम बोलते हो z is equal to r cos theta plus i sin theta, इस फॉर्मेट को बोलते हैं कॉम्प्लेक्स नंबर का पोलार फॉर्मेट। तो one is a Cartesian form, another is a polar form. Going further, इसमें एक फॉर्म और होता है, we call it Euler form. देखते हैं अभी वो भी पिक्चर में आएगा। Just give me, या it will be coming back. या थोड़ी देर के लिए होता है कभी कभी, I don't know what malfunctioning happens, but any time we can correct it. Cartesian form. आ, શું થયું? गोइंग फर्दर गाइस, जितना भी हम करेंगे ना तुम्हारे लिए एक चैप्टर नहीं बहुत सारे चैप्टरों में नॉलेज का काम करेगा। एक मैथमेटिशियन हुआ करता था बहुत पहले, मैक्लोरियन। मैक्लोरियन सर को कहते हैं कि ये जो कंप्यूटर्स मैथमेटिक्स कैलकुलेशंस करते हैं उसका जन्म इस इंसान के वजह से हुआ था। यानी अगर मैक्लोरियन सर नहीं होते तो शायद कंप्यूटर मैथमेटिक्स कर ही नहीं सकता था, इनकी वजह से जनरेट हुआ था।
मैक्लोरियन सर ने क्या किया था कि जितने भी फंक्शंस होते हैं उन सब की एल्जेब्रिक सीरीज तैयार करके दी थी। मतलब वो बोले थे कि अगर e raise to x ऐसे कैलकुलेट करोगे तो भी राइट आंसर आएगा, साइन एक्स ऐसे कैलकुलेट करोगे तो भी राइट आंसर आएगा। मैक्लोरियन सर के हिसाब से e raise to x का फॉर्मूला हुआ करता था वन, यस फॉर्मूला स्टार्ट ही वन से होता है, one plus x plus x square by two factorial plus x cube by three factorial plus x raise to four by four factorial and so on. Pattern तुम्हें समझ ही गया होगा। X की जो पावर आती है उसी का फैक्टोरियल नीचे आता है, सारे प्लस आते हैं, सारी पावर्स आती हैं। x raise to zero भी आया है, ध्यान देना है जो वन है ये x raise to zero है, तो ये जो वन है यही अपने आप को बोलेगा x raise to zero upon zero factorial. X मतलब x raise to one upon one factorial plus x raise to two upon two factorial plus x raise to three upon three factorial plus x raise to four upon four factorial, like that. Further speaking, Maclaurin sir के हिसाब से sin x was equal to x. Yes, Maclaurin sir बोले थे कि sin x की जो सीरीज है एल्जेब्रिक सीरीज वो x से चालू होती है, इसमें सारे प्लस नहीं आते, ऑल्टरनेट प्लस माइनस आता है। माइनस एक्स क्यूब, पावर भी सारी नहीं आती, ऑल्टरनेट पावर्स आती है। अगर x रेस टू वन आ चुका है तो अगला x रेस टू थ्री आता है, divided by three factorial plus, मैंने बोला ना ऑल्टरनेट प्लस माइनस आएगा, x raise to five upon five factorial minus x raise to seven upon seven factorial plus and so on, ये चलता रहेगा। उसी तरह कॉस एक्स, बहुत सारे बच्चों को मालूम है साइन एक्स का डेरिवेटिव कॉस एक्स होता है, तो ये ऊपर वाली सीरीज का डेरिवेटिव लेने जाओ, सबसे पहले तो वन आएगा माइनस ये एक्स स्क्वायर आएगा और नीचे टू फैक्टोरियल आएगा। बेसिकली तुम देखोगे जो टर्म साइन एक्स में नहीं है वो टर्म्स कॉस एक्स में आएँगी, plus x raise to four divide by four factorial आएगा minus x raise to six upon six factorial आएगा एंड सो ऑन, ये चलता रहेगा। अब मैक्लोरियन सर ने एक्चुअली क्या किया, ये जो ई रेस टू एक्स था ना, ये वाले फॉर्मूले में x के जगह पे आई थीटा डाल दिया। वो बोले what will happen if x is equal to i theta in the formula e raise to x. तो e raise to x का पहला टर्म तो वन था, उधर वैसे भी मुझे x नहीं लिखना है, प्लस x था तो पर x के जगह पे तो मैंने आई थीटा डाला, प्लस एक्स स्क्वायर था तो i theta the whole square, मतलब ये बोलेगा i square theta square, divide में x नहीं था, डिवाइड में टू फैक्टोरियल था, plus i cube theta cube divide by three factorial plus i raise to four theta raise to four divide by four factorial and so on. I के अपने पावर्स जो थे उनकी वैल्यूज डालना चालू कर दो, one plus i theta, i square का वैल्यू था माइनस वन, इसीलिए उसने आई स्क्वायर के जगह पे माइनस वन लिख दिया, बाकी थीटा स्क्वायर अपना अपॉन टू फैक्टोरियल वैसे का वैसा ही है। अगला टर्म है plus i cube, i cube होता है माइनस आई, तो उसने अपना माइनस आई लिख दिया और ये बन गया theta cube upon three factorial plus i raise to four अपना वन होता है, साथ में आया theta raise to four upon four factorial and so on. इस चीज को मैं समझने जाऊं तो हमने पहले क्या किया, याद रखना ये कैलकुलेशन किसकी चल रही है, e raise to I theta की। इसका जो पहला टर्म है वो रियल है वन, उसके पास आई नहीं है। तीसरा टर्म रियल है minus theta square by two factorial, उसका आई जा चुका है। वो थीटा रेस टू फोर वाला टर्म भी रियल है, देखो plus theta raise to four by four factorial. आगे आएँगे लोग पर मैं इतना ही कर रहा हूं। प्लस अब जो लोग तुमने अभी तक नहीं लिए उनमें से आई कॉमन ले लो। आई कॉमन लोगे तो सबसे पहला टर्म ही आएगा थीटा। अगला टर्म पेज पे दिख रहा है minus theta cube by three factorial आएगा। अगला टर्म यहां नहीं लिखा है पर अंडरस्टूड है यार, plus theta raise to five upon five factorial आएगा। इतना लॉजिक तो अपने खोपड़ी में जाना ही चाहिए।
अगर मैं ऊपर की सीरीज पे ध्यान दूं, मैंने जो आपको साइन एक्स और कॉस एक्स की सीरीज सिखाई, और ये जो नीचे आई, भले ये थीटा के टर्म्स में आई, ये देखो और ऊपर वाला देखो, तुम्हें समझेगा जो ये पहला ब्रैकेट जनरेट हुआ है ना, यही कॉस थीटा है, प्लस आई पीछे कॉमन आ गया है, और ये जो ब्रैकेट आया है ना, यही साइन थीटा है। So this is basically cos theta plus i sin theta and that is nothing but e raised to i theta. ये पूरी मेहनत क्यों की हम लोग ने? ये ब्रैकेट लाने के लिए। ध्यान से देखो, ये जो ब्रैकेट है cos theta plus i sin theta, ये तुम्हारे कॉम्प्लेक्स नंबर के पोलार फॉर्म में आया था, और उसने बोला अब ये सब प्रूव करके लिया कि ये e raised to i theta होता है। मुझे पूरा यकीन है इलेवेंथ स्टैंडर्ड में जिसने भी तुम्हें सिखाया उसने ये बोला होगा, बेटा याद रखना e raised to i theta cos theta plus i sin theta होता है, पर कैसे होता है ये नहीं बताया होगा। मैंने आपको वो भी बता दिया और उसकी मदद से मैंने तुम्हें मैक्लोरियन की ये तीन सीरीज भी दे दी। अब तुमको e raised to x भी आता है, sin x भी आता है, cos x भी आता है। बेटा तुम्हारे कंप्यूटर में एक प्रोसेसर होता है, मैथ को प्रोसेसर, वो इन्हीं फॉर्मूलेस पे काम करता है। मैक्लोरियन सर के पास बाकी की सीरीज भी है, he has everything, e raised to x, sin x, cos x, tan x, sec x, cosec x, cot x, log x, सब कुछ है। मतलब अगर नहीं होगा तो मैक्लोरियन सर कंप्यूटर की मदद कैसे करेंगे? तो यहां क्या प्रूव हुआ, e raised to i theta is cos theta plus i sin theta. अब अगर मैं वापस अपने पिछले पेज पे जाता हूं जहां हम लोग इस बात को रोक के बैठे थे कि z का हमने कार्टेशियन फॉर्म किया a plus आई बी, उसका मॉड्यूलस क्या होता है वो समझा, उसका आर्ग्यूमेंट क्या होता है वो समझा, z का पोलार फॉर्म समझा। अब पता चला कि z में जो फॉर्मूला आया पोलार फॉर्म में r cos theta plus i sin theta, अगर मैं उसका r वापस एज it is लिखूं तो ये जो cos theta plus i sin theta होता है ना, यही तो e raised to i theta है। ये cos theta plus i sin theta यही तो e raised to i theta है।
ये जो फॉर्म है ना बेटा, इसको बोलते हैं यूलर फॉर्म। जहाँ तक तुम्हारे एमसीक्यूज का सवाल है, एमएचटी सीईटी बोलो, जे डबल ई बोलो, J double E paper 1 paper 2, whatever you are studying for, ये जो फॉर्म है R e raise to I theta, यही सबका माई बाप है। Most important form for MCQs, theory के लिए नहीं, थियरी के लिए तो ऊपर वाले दोनों फॉर्म काफी हैं, कार्टेशियन एंड पोलर। लेकिन अगर मुझे एमसीक्यू पर्सपेक्टिव से सॉल्व करना है, स्पेशली जेडबल ई, एमएचटी सीईटी एक बार के लिए पोलार और कार्टेशियन से हो भी जाए, जे डबल ई का कॉम्प्लेक्स नंबर इस यूलर फॉर्म के बिना पॉसिबल ही नहीं है। सीख ली कि e raise to I theta क्या होता है, वो तुम्हें और भी जगहों पे काम आ सकता है कि e raise to I theta क्या होता है और कैसे आता है, बहुत इंपॉर्टेंट, कैसे आता है। Let's go ahead. अब आपने क्या सीखा बेटा, e raise to I theta क्या होता है, तो आपने e raise to I theta सीख लिया कि सर ये तो cos theta plus I sine theta होता है। इस चीज की जजमेंट लगाओ, जजमेंट लगाओ मतलब कौन सी टर्म किधर है वो सोचो। अगर e के पावर में i के साथ थीटा है तो उसका जो कॉम्प्लेक्स नंबर फॉर्म आया उसमें कॉस और साइन का एंगल थीटा है, मतलब i के साथ जो भी होगा वही इस फॉर्मूला में कॉस और साइन का एंगल होगा। तो अगर मैं लिखने जाऊँ e रेस टू, तो e raise to minus I theta क्या करेगा, ये बोलेगा I am e raise to I into minus theta. देखो मैं माइनस आई थीटा बोलूं या आई इंटू माइनस थीटा बोलूं, फर्क क्या पड़ता है। लेकिन इस, ये ऐसा लिखने से मुझे फायदा क्या हुआ, मुझे ये समझ गया कि e के पावर में i के साथ एक्चुअली आया कौन है, तो एक्चुअली e के पावर में i के साथ आया है माइनस थीटा। उस हिसाब से ये बनेगा cos of minus theta plus i sine of minus theta. Basic maths तुम्हें आता ही है, cos of minus theta is always cos theta, sine of minus theta is minus sine theta, तो ये बीच में माइनस आ जाएगा ना, ऐसा हो जाएगा। ऐसा समझ में आया कि e raise to minus I theta is cos theta minus I sine theta.
और यहाँ पे मुझे समझ में आया e raise to i theta is cos theta plus i sine theta. अच्छा, अगर तुम्हें ये वाला लॉजिक समझा कि जो आई के साथ रहता है वही कॉस और साइन का एंगल रहता है, अगर तुम्हें ये वाला फंडा समझा तो मैं यहाँ तुम्हें और एक फंडा समझा सकता हूँ। ये e raise to i theta ना होके suppose e raise to i n theta हुआ तो, अगर ये e raise to i n theta हुआ तो वो क्या बोलेगा कि e के पावर में i के साथ n theta आ रहा है। अगर e के पावर में i के साथ n theta आ रहा है तो ये भी क्या बनेगा, cos n theta plus i sin n theta. ये बनेगा cos n theta plus i sin n theta. उसने प्रॉमिस किया था कि e के पावर में i के साथ जो भी आएगा वही cos और sin का एंगल होगा, तो यहाँ पे तो पूरा n theta आया i के साथ, इसीलिए ये बन गया cos n theta plus i sin n theta. वैसा ही कुछ बेटा माइनस में भी लग जाएगा। तो अगर मैं बोलूं कि what is e raise to minus i n theta, तो वो भी क्या बनेगा, वो बनेगा cos n theta minus i sin n theta. बहुत लॉजिकल लॉजिकल बातें कर रहे हैं अपन, कुछ भी ऐसा नहीं है जो एकदम रॉकेट साइंस है। अगर मैं जे डबल ई लेवल पे जाने वाला होता ना तो मैं तुमसे रॉकेट साइंस वाली बातें भी करता, पर अभी मेरा दिमाग चल रहा है कि पहले बच्चे सीईटी तो ढंग से क्लियर कर ले। अगर बच्चे सीईटी ढंग से क्लियर कर जाए तो उसके बाद मैं उनसे जे डबल ई की उम्मीद भी कर लूँगा। पर अभी तो सीईटी का भी बच्चों को लगता है कि सर पहले बोलना चाहिए था ना, कॉम्प्लेक्स नंबर सीईटी के पोर्शन में है। इस चीज के लिए हम महाराष्ट्र गवर्नमेंट को क्या बोले, इतना एंड मोमेंट पे डिसीजंस लेती है कि बच्चा भी सोचता है यार प्रिपेयर करें तो कब करें। <laughs> स्टूडेंट भी हैरान, टीचर भी हैरान। टीचर ने भी जब इलेवेंथ में कॉम्प्लेक्स नंबर पढ़ाया तो यही बोल के पढ़ाया कि ये सीईटी में नहीं है। कोई बात नहीं, अब क्या करें, बैड लक तो बैड लक, ये दो है, पता तो चला।
इनकी मदद से और दो फॉर्मूला सोच सकते हो। What will happen अगर आप e raise to i theta और e raise to minus i theta को ऐड करोगे। सोचो, ये वाला e raise to i theta और ये वाला e raise to minus i theta, what will happen अगर आप इन दोनों को ऐड करोगे तो बेटा वो plus i sine theta minus i sine theta cut जाएगा और तुम्हें रिजल्ट में आएगा two cos theta. Same way एक काम करो, e raise to i theta और e raise to minus i theta को सब्ट्रैक्ट करके देखो। जब ये करोगे ना तुम्हारा रिजल्ट आएगा टू आई साइन थीटा। उसी तरह अगर e raise to i n theta plus e raise to minus i n theta करोगे तो तुम्हें आंसर आएगा टू कॉस एन थीटा। और अगर e raise to i n theta minus e raise to minus i n theta करोगे तो रिजल्ट आएगा two i sine n theta. ये चार रिजल्ट्स एमसीक्यू पर्सपेक्टिव बहुत इंपॉर्टेंट है। आए कैसे, तो मैंने ऊपर से पूरा साइकिल बता दिया कैसे आए। अच्छा सर कौन से एमसीक्यू, जेईई एमसीक्यू के सीईटी एमसीक्यू? ऑब्वियसली बेटा सीईटी एमसीक्यू। जेईई एमसीक्यू इतने हल्के लेवल पे थोड़ी आएँगे, इसे काफी हल्का लेवल माना जाता है जो अभी अभी हम लोग कर रहे हैं। बेसिकली क्वेश्चन क्या बोलता है, क्वेश्चन ऐसा हो सकता है, वो बोलेगा इफ, एकदम सिंपल लेवल है, बस बच्चे को फट से क्लिक होना चाहिए। If root x plus one upon root x, question बोलता है if root x plus one upon root x is equal to two cos three theta. बोलता है if root x plus one upon root x is two cos three theta, then what is the value of x raised to 6 plus 1 upon x raised to 6? बोलता है मुझे इसकी वैल्यू लाके दो। दैट्स इट, ये तुम्हारा क्वेश्चन है। ऑप्शंस होंगे, मैं यहाँ ऑप्शंस दे ही नहीं रहा हूँ, मैं तो तुम्हें क्वेश्चन सिखा रहा हूँ सीधा कि वो जो अभी अभी तुमने सीखा उस पे क्वेश्चन किस तरह का आएगा।
ये जो तुम्हें यहाँ पे एक इक्वेशन दिख रही है कि root x plus one upon root x is equal to two cos three theta, ये कहीं ना कहीं ऐसी नहीं लग रही e raise to I theta plus one upon e raise to I theta is equal to two cos alpha. हाँ, ये ऐसी लग रही है। एक मैचअप करवाया कि हाँ भाई टू मुझे लग रहा है ऐसा है, और ये जो one upon e raise to I theta होता है उसी को तो बोलते हैं e raise to minus I theta. तो e raise to I theta plus e raise to minus I theta आया मेरा टू कॉस अल्फा। मेरे को चाहिए एक्स रेस टू सिक्स। इस समय मैंने e raise to I theta किसको बोला है? रूट एक्स को। तो रूट एक्स बोल रहा है I am e raise to I theta. सवाल ये उठता है अगर मुझे रूट एक्स को एक्स रेस टू सिक्स बनाना है तो क्या करूँगा? अब इतनी तो कॉमन सेंस बच्चे में होनी चाहिए। वो क्या करेगा, रूट एक्स का रेस टू ट्वेल्व मारेगा, because root x खुद एक्स रेस टू हाफ होता है। तो उसने क्या किया, रूट एक्स का रेस टू ट्वेल्व मारा। अब यहाँ ट्वेल्व मारेगा तो यहाँ भी ट्वेल्व मारेगा पावर में, यहाँ ट्वेल्व मारेगा तो इंडाइसिस के हिसाब से ये हो जाएगा e raise to I twelve theta. In fact यहाँ पे भी मैंने फिगर्स थोड़े मैच करवाने चाहिए थे। I should not have taken theta over here, I should have taken alpha. या then only my formula will match. E raised to I alpha plus e raised to I alpha is 2 cos alpha. That is e raised to I alpha plus e raised to minus I alpha. ये यहाँ पे भी मैं हल्का हल्का चेंजेस कर लूँगा। I know that small small mistakes can happen. E raised to I alpha होना चाहिए ये, तो ये e raised to I 12 alpha आएगा, तब जाकर ये x raised to 6 बनेगा। तो बेटा अगर मुझे इतना समझा कि x raised to 6 क्या है, अब अगर मैं लिखने जाऊँ x raised to 6 plus 1 upon x raised to 6, तो डोंट यू थिंक वो ऐसा हो जाएगा e raised to I 12 alpha plus 1 upon e raised to I 12 alpha, which is e raised to minus I 12 alpha.
अब ये तो e raise to i n alpha plus e raise to minus i n alpha जैसा हो गया, जिसका आंसर आएगा टू कॉस एन अल्फा, और वो एन ट्वेल्व है, तो ये आया two cos twelve alpha. Yes, पर अभी भी तो प्रॉब्लम है ना। प्रॉब्लम क्या है? अब थीटा और अल्फा को मैप करो। उसने क्या किया था, थ्री थीटा को ही अल्फा मान लिया था। तो अगर वो बोलता है कि alpha is equal to three theta, अब यहां मेरे को ट्वेल्व अल्फा चाहिए, मल्टीप्लाइंग ट्वेल्व ऑन बोथ साइड्स करोगे तो ये थर्टी सिक्स थीटा हो जाएगा। मतलब मेरा x raise to six plus one upon x raise to six, ये आएगा two cos thirty six theta. X raise to six plus one upon x raise to six. मेरे को थोड़ा आपको डिटेल में समझाना था, इसीलिए इतना फटफट फटफट, मतलब फटफट नहीं, इतना प्रोसेस के साथ किया, नहीं तो मैं इसका आंसर ओरली भी लिख देता तो कोई फर्क नहीं पड़ता था। कोई बोलेगा सर ओरली कैसे लिखते हैं, तो ओरली ऐसे लिखता बेटा, उसे एक्स रेस टू सिक्स चाहिए था, मेरे पास एक्स रेस टू हाफ था। अगर मेरे पास एक्स रेस टू हाफ था और मुझे एक्स रेस टू सिक्स करना था, तो कोई भी मेरे को ऑटोमेटिक बोलेगा कि यहां ट्वेल्व पावर लगनी चाहिए, और वो जो रूल मेरा पिछला चल रहा था उसके हिसाब से सिर्फ ये जो एंगल है ये मल्टीप्लाई बाय ट्वेल्व होता, मतलब हो गया मेरा आंसर आ जाता two cos thirty six theta. MCQ करने वाले बहुत फटाफट कर लेते हैं, लेकिन कहीं अगर बच्चे को कंसेप्ट नहीं आता होगा, इसके लिए मैं इतना डिटेल में गया, मेरे को अदरवाइज इतना डिटेल में नहीं जाना था, it was of no use. Okay, so this was your, मैं ये नहीं बोलता कि मैंने आज कॉम्प्लेक्स नंबर पूरा सिखा दिया आपको, नहीं नहीं, एक छोटा सा ग्लिम्स दिया है। I have given you almost ten या ट्वेंटी परसेंट, टेन परसेंट, ट्वेंटी भी बहुत ज्यादा हो गया, ten percent of the chapter in your syllabus of ED, ninety percent बाकी है, ले लेंगे और एक दो सेशन ले लेंगे अगर जरूरत पड़ी तो। पर ये एक सेशन में उम्मीद करता हूं मैंने कुछ मदद तो आपकी की होगी इन Complex Numbers. मेरी हमेशा यही ख्वाहिश होती है कि मैं बच्चों की कुछ मदद तो करूं, अगर सब कुछ ना सही। I am not Rajinikanth, right? I can not do everything, but if I can do something for you, I am ready to do. Bye बेटा।